नमस्कार दोस्तों, Review Support YouTube चैनल में आपका स्वागत है आज के इस वीडियो में आप जानेंगे कि सीजेरियन डिलेवरी से बचने के लिए आपको कौन कौन से उपाए अपनाने चाहिए आपको मैं बता दू प्रेगनेंसी के दोरान स्वास्त आहार लेना काफी ज़्यदा जरूरी होता है इसके अलावा हर गर्बती महिला की सबसे बड़ी यह चिंता होती है कि उनकी नॉर्मल डिलेवरी होगी या फिर सीजेरियन डिलेवरी यह बात बहुत सी गर्बती महिलाओं को परेशान भी करती है आज कल के लोगों में ऑपरेशन को लेकर कई तरह के सवाल रहते हैं तनाम में बहुत सारी गर्बती महिला अपने गर्बधारन ब्यतीत करती है जिस बज़ा से उनकी सीजेरियन डिलेवरी होती है और ऐसे कुछ काम होते हैं जिनको अगर आप प्रेगनेंसी में करती है तो आप आपकी नॉर्मल डिलेवरी आसानी से हो जाती है तो आप वीडियो में एंड तक बने रहें वीडियो सुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए रिभ्यू सपोर्ट यूटूब चैनल को और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि चैनल पर प्रेगनेंसी और उससे जुरी नई वीडियो जैसे ही अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहँचे अगर गरपती महिला चाहती है कि उनकी डिलेवरी नॉर्मल डिलेवरी हो तो नॉर्मल डिलेवरी के लिए आपको प्रेगनेंसी के एक से लेकर 9 महीने तक हेल्दी डाइट लेनी पड़ती है इसके अलाबा आपको अपने आहार में प्रोटीन, विटामिन, आईरन, फाइवर इन सारी चीजों को सामिल करना काफी ज़्यदा जरूरी होता है इसके अलाबा तेलिये चीजों से दूर रहना चाहिए अगर आप नॉर्मल डिलेवरी और स्वस्थ प्रेगनेंसी वेतीत करना चाहती है तो आईए जानते कुछ इन्पोर्टेंट 5 टिप्स के बारे में जिनको अपना कर आप अपनी नॉर्मल डिलेवरी को आसानी से संभव कर सकती है पहला टिप्स स्वस्थ रहना प्रेगनेंसी में आपका स्वस्थ रहना काफी ज़्यादा जरूरी होता है क्योंकि प्रेगनेंसी के दोरान अगर प्रेगनेंट महिला स्वस्थ रहती है तो इससे उनके गर्व में पल रहा सिसू भी स्वस्थ रहता है स्वस्थ प्रेग्नेंसी होने पड़ी आपकी नॉर्मल डिलेवरी होती है अगर आपकी प्रेग्नेंसी अस्वस्थ है तब आपकी नॉर्मल डिलेवरी नहीं होती है स्वस्थ प्रेगनेंसी कहने का मतलम आपके सरीर में किसी भी परकार की कम जोड़ी न हो इसके अलावा आपके सरीर में खुन की कमी भी नहीं होनी चाहिए तभी आपकी प्रेगनेंसी स्वस्थ है और आपकी नौर्मल डिलेवरी होगी दूसरी टिप्स टहलना गर्भावस्था के दवरान हर गर्पती महिला को यह सलाह दी जाती है कि उनको चलते फिरते रहना चाहिए आपको एमतादू प्रेगनेंट होने के बाद आपका टहल फिर करना काफी ज़्यदा इंपर्टेंट होता है साथ ही आप इस बात का ध्यान रखे कि कोई भी भारी काम न करे अगर आप भारी काम करती है तो इससे आपको नुक्सान हो सकते है टहलना फिरना काफी ज़्यदा इंपर्टेंट होता है प्रेगनेंसी के दोरान आप सूबा साम 30-30 मिनट पैदल जरूर चले इतना टहलना आपके लिए एनफ रहेगा और आपकी प्रेगनेंसी इस से बिलकुल स्वास्त और सुरक्षित रहेगी सही आहार और हेल्दी डाइट आपको अपने खान पान पर पूरा ध्यान रखना चाहिए एसे समय में केवाल आपका भूख सांत करना आपका मकसद नहीं होना चाहिए गर्बती महिला को ऐसा खाना खाना चाहिए जिससे उनके सरीर में संपूर्ण आहार मिल सके क्योंकि नॉर्मल डिलेवरी के समय आपका बलड लौस होता है लेकिन आपको मैं बता दू नॉर्मल डिलेवरी से भी ज़्यादा बलड लौस सीजेरियन डिलेवरी में होता है ऐसे में आपको आहार मिंटेन करना कितना जरूरी होगा ये आप खुद समझ रखती है इसलिए pregnancy के दोरान स्वास्त आहार का 7 करें ताकि आपकी पूरी pregnancy स्वास्त और सुरच्छित वेतित हो सके और आपकी normal delivery हो सके चौथी tips पानी पीना Pregnancy के दोरान आपके सरीर का तापमान बढ़ जाता है ये आपको पताई होगा लेकिन ऐसे में अगर आपका तापमान बढ़ता है तो आपके सरीर से पसीना बहुत आते हैं तो आपको इस बात का ध्यान रखना होता है कि आपको पानी बहुत पीना होता है अगर आप पानी पीती है तो पानी पीने से आपके सरीर के अहर अंग को oxygen भरपूर मात्रा में मिलती है जो कि pregnancy के दोराज आपकी normal delivery में काफी ज़्यादा help करती है इसके अलावा normal delivery के जो समय दर्ध होता है उस दर्ध को सहने के लिए जो सकती होती है वो भी बढ़ जाती है अगर आप पानी ज़्यादा पीती है तो पांच भी टिप्स वयायाम करना और तनाव मुक्त रहना गर्भावस्था के दोराण गर्भती महिला को नियमित रूप से वैसे exercise करने चाहिए जो आपकी normal delivery में help करते हो आप भारी भर कम exercise ना करें इसके अलावा पूरी pregnancy तनाव मुक्त वेतीत करें आपको पर किसी भी परकार का तनाव आता है तो इससे आपका मानसिक इस्थिती ब ख्यान दखें और normal delivery के लिए तनाव मुक्त प्रेगनेंसी काफी जरूरी होता है वीडियो के अलावा कोई सवाल हो तो आप comment box में आसानी से पूछ सकते हैं वीडियो को like करें और वीडियो को share जरूर करें